ये आकाश्वणी है अब आप विशाल शर्मा से समाचार सुनिए राश्ट्रपती दुरौपदी मुर्मून ने कहा है कि पिछले दस वर्षों में स्वच्छता अभियान एक राश्ट्रव्यापी अभियान बन चुका है राश्ट्रपती ने आज उजयन में सफाई मित्र सम्मेलन को संबोधित करते हुए प्रसनता वेक्त की कि मध्यप्रदेश के कई शहर सफाई मित्र सुरक्षित शहर गोशित किये गए हैं राश्ट्रपती ने कहा कि स्वच्छता से ही देश स्वस्थ और विकसित होगा उन्होंने कहा कि महाकाल की नगरी उजयन में संस्कृती और सब्भता की परमपरा सदियों से निरंतर विद्धिमान है राश्ट्रपती ने कहा कि 2025 तक चलने वाले स्वच्छ भारत अविहान के दूसरे चरण में हमें पूर्ण स्वच्छता का लक्ष हासिल करना है कारिक्रम में राश्ट्रपती मुर्मू ने पांच सफाई कर्मियों को सम्मानित भी किया उन्होंने इस अफसर पर उजयन और इंदौर के बीच छे लेन वाले राजमार्क के निर्मान के लिए वर्चुल माध्यम से भूमी पूजन किया प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने कहा है कि सरकार देश के खाद्य क्षित्र में नवाचार, स्थिर्ता और सुरक्षा के वैश्विक मानक इस्थापित करने के लिए प्रतिबद्ध है आज नई दिल्ली के भारत मंडपम में आयोजित वर्ल्ड फूड इंडिया दोहजार चौवीस प्रधरशनी के अवसर पर एक वीडियो संदेश में प्रधान मंत्री ने कहा कि भारत में एक जीवंत और विविद खाद्य संस्कृती है किसान देश के खाद्य पारिस्टिकी तंत्र की रिवड है सरकार किसानों की मदद के लिए कई नई नीतियां लेकर आ रही है प्रधान मंत्री ने कहा कि सरकार देश में रोजगार के अवसर पैदा करने के लिए आधनिक बुनियादी धाचे और शंकलाओं का एक मजबूत पारिस्टिकी तंत्र बना रही है प्रधान मंत्री ने आयोजन में कई देशों की भागीदारी पर कहा कि ये दुनिया के साथ काम करने का एक आधर्श मंच है उन्होंने आशा व्यक्त की कि इस मंच पर खाद्य सुरक्षा, गुर्वत्ता मानकों और सरवुत्तम प्रथाओं जैसे व्यापक मुद्दों पर चर्चा की जाएगी प्रधान मंत्री शनिवार से अमरीका के तीन दिन के दौरे पर रहेंगे नई दिल्ली में विदेश सचिव विक्रम मिस्री ने कहा कि इस दौरान प्रधान मंत्री कई दुपक्षिय और बहुपक्षिय पहलूं पर चर्चा करेंगे प्रधान मंत्री कई विदेशी नेताओं से वारता करेंगे और अमरीका में भारतिय समुदाय को संबोधित करेंगे उन्होंने बताया कि श्री मोधी कई व्यापारिक और अध्योगिक प्रमुखों से उलाकात भी करेंगे विदेश रचिम ने कहा कि श्रीमोदी शनिवार को चौथे कौार्ड नेताओं के सम्मिलन में शामिल होंगे सम्मिलन से अलग प्रधानमंत्री कई नेताओं के साथ द्युपक्षी बैटके भी करेंगे उन्होंने बताया कि भारत अगले वर्ष कौार्ट सम्मिलन की मेजबानी करेगा सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गटकरी ने आज कहा कि सरकार का लक्ष हाइड्रोजन के उपियोग से आने वाले वर्षों में लगभग 22 लाख करोड रुपए के जिवाश्म इंधन के आयात को कम करके लगभग 4 लाख करोड रुपए करना है दिल्ली में कारिक्रम में श्री गटकरी ने कहा कि सरकार मिराई परियोजना पर तेजी से काम कर रही है मिराई एक कार है जो कचरे से उत्पन हाइड्रोजन का इंधन के रूप में प्रियोग करती है उन्होंने ये भी कहा कि जैव प्रद्योगी की के उप्योग से सस्ती दर पर हाइड्रोजन का उत्पादन संभव हो सकता है मंत्राले ने भारत को उर्जा निर्यातक देश बनाने के लिए एक डॉलर प्रती किलोग्राम की दर से हाइड्रोजन का उत्पादन करने का लक्ष रखा है श्री गटकरी ने राष्ट्र निर्माण में क्रिशी के महत्व पर जोर देत हुए कहा कि हमारे किसान केवल अन्न दाता ही नहीं बलकि ओर्जा दाता इंधन दाता और हाइड्रोजन दाता भी हैं क्योंकि वे पराली के उपयोग से जैव एथेनॉल उत्पन करने में सक्षम है केंद्र सरकार क्रिशी अनुसंधान और तकनीक पर अगले महीने से क्रिशी चौपाल नाम से रेडियो और टीवी कारिक्रम शिरू करेगी आकाश्वानियों और दूरदर्शन पर प्रसारित होने वाले कारिक्रम का उद्देश्य किसानों को नवीनतम क्रिशी अनुसंधान और तकनीक की जानकारी उपलब्द कराना है कृषी मंत्री शिवराशिंग चौहान ने आज नई दिली में कृषी मंत्राले की 100 दिनों की उपलब्दियों को बताते हुए इस कारिक्रम की घोशुना की श्री चौहान ने कहा कि किसानों से सीधे जोड़कर व्यग्यानिक उनकी समस्याओं का समाधान करेंगे केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के विधान सभा चौनाव के दूसरे चरण के लिए प्रचार जोर उपर है प्रदान मंत्री और भारती जन्ता पार्टी के वरिष नेता नरेंद्र मोधी ने आज श्रीनगर में एक चौनावी सभा को संभुधित किया उन्होंने लोगों से जम्मू कश्मीर में 25 सितंबर को होने वाले विधान सभा चौनाव के दूसरे चरण में रिकौर्ड संख्या में मद्दान करने की अपील की हर्याणा में एकी चरण में हो रहे है विधान सभा चौनाव के लिए प्रचार तेज हो गया है विभिन राजनितिक दलों के नेता रैलियां कर रहे है चिन्नई में भारत ने बंगलादेश के साथ पहले एक क्रिकेट टेस्ट मैच के पहले दिन ताजा समाचार मिलने तक छे विकेट पर 271 रन बना लिए थे रवी चंदरन अश्विन तिहत्तर और रविंद्र जड़ेजा 49 रन बना कर खेल रहे हैं इसके साथ ही ये समाचार बुलिटिन समाप्त हुआ